सवालाख से एक लडाओं सवालाख से एक लडाओं धर्म के दस्वे गुरु साहिबे कमाल गुरु गुविन सिंग महराज जी की जिन्होंने खाल सा पंथ की स्थापना की गुरु गुविन सिंग जी के बच्पन के खेल बड़े विचित्र और अनोखे हुआ करते थे बच्पन में गुरु जी टोलियां बना कर लड़ाई का अभ्यास किया करते थे सारे शहर में उनकी बाल सिना बहुत मशहूर थी गुरु जी खेलाउनों की बजाए तीर कमान जैसे शस्त्रों से खेला करते थे उनकी निशाने बाजी दूर दूर तक मशहूर थी गुरु जी के तीरंदाजी के करतब देखकर लोग आश्चर चकित हो जाते थे दिरंदाजी के अलावा गुरुजी को गुलेल से निशाने लगाने का भी बहुत शौक था जिस हवेली में गुरुजी रहते थे उसी हवेली में एक कुवा था उस कुवे का पानी बहुती मीठा और स्वच्छ था मुहले की आरते उस कुए से पानी भरने आया करती थी जब भी वो आरते कुए से पानी भरकर अपने घर की और जाने लगती थी तभी गुरुजी अपनी गुलेल से उनके घड़ों का निशाना बना कर उन्हें तोड़ दिया करते थे सभी औरते माता गुजरी जी को कुरुजी की शरारत पर शिकायत किया करती थी जिस पर माता गुजरी जी उन सब को दिलासा देकर घड़े के मोल से भी जादा पैसे दिया करती थी घड़े की कीमत से भी जादा पैसे मिलने पर वो औरते खुश हो जाती थी गुरु जी हमेशा गरीबों और जरूरत मन लोगों के साथ ही ऐसी शरारत किया करते थी वो बार बार ऐसा क्यों करते थी इस बात को माता गुजरी जी भी समझ नहीं पा रही थी इसी तरह की एक और गटना है गुरु जी के घर के पास एक विद्वा बूरी माई रहती थी वो बहुत ही गरीब थी और उसकी कोई आउलाद भी नहीं थी वो चर्खा कात कर अपना जीवन गुजर बसर कर रही थी गुरु जी उस बूरी माई के घर में जाकर उसकी सारी चर्खियां बिखेर देते थे जिससे वो गरीब बूरी माई बहुत दुखी हो जाती थी और गुरु जी की शिकायत माता गुजरी जी को किया करती थी माता गुजरी जी उस बूरी माई को भी उसकी चर्खियों के दाम से भी जादा पैसे दे दिया करती थी जिससे वो बूरी माई भी होश हो जाती थी एक दिन शिकायतों से तंग आकर माता गुजरी जी ने बालक गुविन्द से पूछा कि वो ऐसा बार बार क्यों करते हैं तो बालक गुविन्द हंस कर बोले कि मैं ये सब इसलिए करता हूं ताकि गरीबों का भला हो और उन्हें जादा पैसे मिले जिस से उनकी गरीबी असानी से कट सके हूं गुरू जी जब भी अपने विजित्र और अनोखे खेल से किसी के साथ शरारत किया करते थी तो दरस उस शरारत के पीछे उस मनश्य के वालाई ही चुपी होती थी इसी तरह का गुरू जी का एक और विजित्र किस्सा है गंगा नदी के नारे एक कोड़ी रहता था वो कभी भी सनान नहीं करता था एक दिन जब गुरू जी अपने मित्रों के साथ गंगा किनारे खेल रहे थे उन्होंने उस कोड़ी को गंगा में धक्का दे दिया वो कोड़ी घबरा कर चिलाने लगा परन्तु जैसे ही वो कोड़ी नदी से बाहर आया तो उसकी शरीर से कोड़ दूर हो चुका था अब वो बिल्कुल स्वस्थ था गोड़ी अपने स्वस्थ शरीर को देखकर आश्यरे चकित रह गया और गुरू जी के चरणों में खूट खूट कर रोने लगा और जिंदगी भर के लिए गुरू जी का हनुयाई हो गया गुरू गोविन्द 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 नूरे गोबिंद। आज्यापई अकाल की तबे चलायों पंत। सब सिखन को हुक्म है गुरु मान्योग्रण। गुरु मान्योग्रण। नूरे गोबिंद। नूरे गोबिंद। नूरे गोबिंद। परियतन विभाग बिहार श्री गुरु गुबिंद सिंग महराज जी के 350. प्रकाश पर्वपर आपका हार्दिक स्वागत करता है। लिए लिए नूरे लिएो लिए स्वाग।